आई पील में सभी खेलाडी जो कि कमा रहे हैं लोगों हम आग बात करने वाले हैं कॉमेंट्रेटर की जो कि टॉप 10 कॉमेंट्रेटर कौन से है जो सबसे ज्यदा प्रमेज के और पर सीजन के उसके बारे में आगे बात करने वाले हैं तो वीडियो एंड तक देखना तो दस्वे नंबर पर हैं वह आंब्वती राइडू की बात करें तो स्टार नेट वर्क तो वह चारज करेंगए पर सीजन इनकी बात करें तो पिछले साल चिन लने फायनल बो ट्रॉपी जीत कर उन्होंने रिटर्मेंट की गोष्णा की थी तो ऐसा कह सकते है कि IPL खेलने से ज्यादा तो यहाँ पर कॉमेंटरी करने के पैसे मिलते हैं यह जो रिपोर्ट के मुताविद मैंने यहाँ पर सेलेरी बताई है तो नौवे नंबर पर आते हैं वो है एरॉन फिंच एरॉन फिंच की बात करें तो यह ऑस्टेलिया का प रुपे चार्ज करेंगे 20 में चोके बात करें तो नंबर आठ पर आते हैं वह है स्टीव स्मीट प्लेयर जो कि पहले IPL में कई सारी टीमों के लिए वह खेल चुके है तो ऑस्टेलिया के लिए वह वंडे और टेस्ट में काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहे है फिर भी वह इनको कोई खरीदार नहीं मिला था उसकी वज़े से वह IPL में कमेंटरी करने के लिए आये है स्टार स्पोट के लिए वह कमेंटरी करते हैं इंग्लिश कमेंटरी वह कल मुझे हिंदी कमेंटरी में भी दिखे थे तो ऐसा कह सकते है कि इनको जो कि अलग-अलग बाशाओ के पैसे नहीं मिलते हैं एक मेंच के यान की पर मेंच के वह चार्ज करते हैं इनकी बात करते तो यह जो कि स्टार स्पोट के लिए कमेंटरी करते हैं इनकी बात करते तो यह तीन बाशाओं में स्टार स्पोट के लिए कमेंटरी करते हैं इंग्लिश हिंदी और इनके अलावा इनकी जो मातरुभाशा है गुजराती इनमें भी वो कोमेंडरी करते हैं पर मैच 18 लाक रुपे चार्ज करते हैं टीस से ज्यादा मैच इनकी कोमेंटरी कर सकते हैं लेकिन मिनिमम 30 मैचों का यहाँ पर बताया है, इन में 30 मैचों में वो 5 करोड 40 लाख रुपे चार्ज करेंगे पर सीजन के, इसके बाद नमबर 6 की बात करें तो वो है विरेंदरस सहवा, विरेंदरस सहवा की बात करें तो यह खिलाडी जो की जियो सिनिमा पर कॉमेंटरी करता है, इन में बात करें तो यह खिलाडी ऐसा है, जो कि टीम इंडिया का 30 तर्रार ओपनर था, इनकी बात करें तो यह कॉमेंटरी हिंदी, इंग्लिश और हर्याण वी में वो कॉमेंटरी करते हैं, तो यह पर मैच 20 लाख रुपे चार्ज करते हैं, कम से कम 30 मैचों में यह कॉमें सुना होगा, वो थे नवजो सिंग सिद्धू, और हिंदी कॉमेंटरी और इंग्लिश कॉमेंटरी, दूनों में ही काफी अच्छा इनका पर्फोंस था, इनकी बात करें तो इन्हों ने पहले ही इंटर्वी में बताया था, आईपील दुहजार चौबिस से पहले, दोजार समय में आकास चोपडा हिंदी कॉमेंटरी कर रहे हैं, इन से ज्यादा काफी अच्छी कॉमेंटरी तो नवजो सिंग सिद्धू करते हैं, और पूराने में अच्छे आईपील के उनकी याद दिलाती है इनकी कॉमेंटरी, इसके लिए नवजो सिंग सिद्धू के लिए एक नंबर थीम की बात करें तो यहां पर नंबर तीन पर सुरेश रेना है इनकी बात करें तो यह पर मेच के 30 लाख रुपे चार्ज करते है जियो सिनेमा की और से वो कॉमेंटरी करते है इनकी बात करें तो वो कम से कम 30 मेच की कॉमेंटरी करने वाले है 9 करोड रुपे इस सीजन में वो चार्ज करने वाले है नमबर 2 की बात करें तो वो है हर्शा भो और दस करोर रुपे वो चार्ज करेंगे नमबर एक की बात करें तो वो है आकास चोपड़ की बात करें तो वोनफ इस साल जी ओसिनेमा की और से वो कौमेंटरी नजर आ रहे है लेकिन्हों ने अच्छा खासा नाम भी कमाया है और अभी के जो खिलारी है इन में जो निकनेम जो दिये गये है वो इन्होंने ही ज्यादा तर नाम दिये है इसके लिए दोस्तों ऐसा कह सकते है कि यह आकास चौपडा जो की जियो सिनेमा की और से कॉमेंटरी करते है पर मेंच की फीज की बात करें तो वह है 25 ला सबसे ज़्यादा पैसे चार्ज करते हैं आपको यह वीडियो कैसा लगा वो मझे कमेंट सेक्षेन में जड़ बता ऐसे ही वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन को भी प्रेस कर देना क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लेकर आता रहूंगा